हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। देखिए आज हम पढ़ेंगे बोडमास नियम के बारे में। हाँ देखिए, सबसे पहले हमारा आता है बोडमास नियम में वी. वी का मतलब होता है रेखा कोष्टक, मतलब बार ब्रैकेट या इसे विनकुलम भी कहते हैं। जैसे कोई भी संख्या पर बार लगा हो तो उस संख्या को हमें सबसे पहले सरल करेंगे। बाद में दूसरे नंबर पर आता है हमारा बी। बी का मतलब होता है कोष्टक या ब्रैकेट। ब्रैकेट में हम सबसे पहले छोटे कोष्टक को सरल करेंगे, फिर मंझला कोष्टक सरल होगा और सबसे अंत में बड़े कोष्टक को हल करेंगे। इसके बाद हमारा आता है ओ। ओ का मतलब होता है कहीं पे का, के या की। इसको ऑफ भी कहते हैं इंग्लिश में। इसका मतलब होता है गुणा करना, कोई भी संख्या का गुणा करना। और हम कोष्टक को सरल करने के बाद ऑफ को हल करेंगे या का को हल करेंगे। उसके बाद आता है डी। डी का मतलब होता है डिवाइडेशन इंग्लिश में, और इसे हिंदी में भाग कहते हैं। ये हमारा भाग का साइन है। इसके बाद हम गुणा को सरल करेंगे। गुणा को इंग्लिश में मल्टीप्लिकेशन कहते हैं, इसलिए यहाँ पे एम लिखा हुआ, और गुणा का साइन होता है क्रॉस। गुणा के बाद हम जोड़ को सरल करेंगे। जोड़ को इंग्लिश में एडिशन कहते हैं और इसका साइन होता है प्लस। इसके बाद अंततः हम सबसे लास्ट में घटाना करेंगे। घटाना को इंग्लिश में सब्ट्रैक्शन कहते हैं और इसका साइन होता है माइनस। देखिए हम अब एक बार और से पढ़ लेते हैं इसकी क्रिया। सबसे पहले हम विनकुलम बार को या बार कोष्टक को हल करेंगे, उसके बाद छोटे कोष्टक को, तो उसके बाद मंझले कोष्टक को, तथा अंत में बड़े कोष्टक को हल करते हैं। कोष्टक के बाद का को हल करते हैं। उसके बाद क्रमानुसार सबसे पहले भाग, भाग के बाद हम गुणा करते हैं, गुणा के बाद जोड़ करते हैं तथा सबसे अंत में हम घटाते हैं। इससे हमारा पूरा का पूरा प्रश्न सही से हल हो जाता है और हमारा उत्तर भी सही आता है। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। आप चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए।